जय हिंद गाइस, कैसे हो आप सब। GamingNews fifteen K here and first of all हम लोग बात करने वाले हैं Saumraj एंड Scout के बारे में। तो क्या बीजीएमएस के लाइन इवेंट से Saumraj एंड Scout की कोई Controversy हो सकती थी? वेल ये चीज के बारे में गाइस Saumraj अपनी लाइव स्ट्रीम पर बात की कि उन दोनों के बीच में कुछ ऐसा हो गया था जिसकी वजह से एक Controversy स्टार्ट हो सकती थी। But eventually guys Saumraj and Scout इसके बारे में बात की जिसकी वजह से ये चीजें आगे नहीं बढ़ी। बट ये चीज के बारे में गाइस रिवील करते हुए Saumraj ये भी कहे कि गलती मेरी साइड से नहीं हुई थी। एग्जैक्टली वो क्या कहे आप देखिए।
हाँ, तो Controversy ऐसे वहीं पे चालू होने वाला था। Controversy किससे होने वाली थी? हाँ, तो ऐसा हमारा एक छोटा सा क्लैश होने वाला था मिस्टर Scout से। मैं सोचा Controversy करके क्या करूंगा यार। तो फिर अगले दिन वो खुद ही से आया, बोला बात करना है। बोले क्या बात करना है, तो बोला आओ। तो फिर हम लोग बात किए, हम कुछ कुछ चीज़ें बात किए और हम समझे बहुत सारी चीज़ें, कुछ कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स, हम उसके बारे में भी थोड़ा जाने। मैं गेम खेलने आया हूँ, नई टीम है, अगर मैं Controversy करूँगा, मेरे को पता है Controversy करके कितना होता है, सौ चीज़ें इधर से, सौ चीज़ें उधर से। मैं सोचा क्या ही करूँ, let's resolve it. पर मेरा दिमाग तो बहुत ख़राब हुआ था, ये बेमतलब का जो भी था वो था, पर मैंने तब भी कंट्रोल किया and we came the conclusion, controversy. <laughs> और गलती मेरी तरफ से नहीं थी एक और चीज़, पर चलो कोई ना, वो सब बात अभी बीत गई है, now we are good. फिर हमारा वो खत्म हुआ।
एंड गाइस Saumraj बात कर रहे हैं तो वो बात किए उनके टीम में ट्रॉय के बारे में, क्या वो टीम GodLike को Middle Finger शो किए थे? पहले ऑलरेडी गाइस पास में मैंने आपको बताया कि बीजीएमएस में हमको team entity versus GodLike पांच बार देखने को मिला था। तो क्या एक फाइट के बाद जब टीम एंटिटी GodLike को फिनिश कर दिए थे, सेलिब्रेशन के टाइम पर ट्रॉय GodLike को Middle Finger शो किए? वेल ट्रॉय के सेलिब्रेशन के बारे में गाइस कुछ लोग Saumraj को पूछ रहे थे, जिस पर बात करते हुए वो ये कहे।
भाई ट्रॉय ने गॉडल को Middle Finger दिखाया था। ब्रो ये गेम है यार, मस्ती करना है। कुछ तो हुआ था मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं, वो होता है ना वो मोमेंट पे बस हो जाता है। हमारा ऑलरेडी सब चीज वो था, जो भी इमोशन से बाहर निकालो, चिल्लाओ, किसी को जो बोलना है बोलो, जो करना है करो, ऐसा कुछ है नहीं, सब दोस्ती है, साथ में ऐसे वहाँ पे उठना बैठना हो रहा था। तो वो जो गेम का जो बीच में रहता है ना, पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ, प्रोफेशनल में तो अपना गेम खेल ही रहे हैं, हीट ऑफ the moment वो फ्लो में निकल जाता है, वो इंटेंशनली नहीं दिखाता कुछ भी, एवरीथिंग is मस्ती।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं बीजीएमआई के ऑफिशियल टूर्नामेंट के बारे में जो कि शुरू होने वाला है ट्वेंटिएथ अगस्त से। तो हाँ गाइस फाइनली अब B M P S twenty twenty four शुरू होने वाला है, जिसका हमको शेड्यूल भी देखने को मिल गया। तो फटाफट से गाइस मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि टूर्नामेंट में मैचेस कब और कैसे होने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो गाइस इस बार B M P S twenty twenty four का हमको प्राइस पूल देखने को मिलेगा टू करोड़ रुपीज। एंड इसके बाद गाइस इसमें one twenty eight teams participate करने वाली है जो कि हमको देखने को मिलेगी राउंड वन में। सबसे पहले अगर डेट की बात करें तो राउंड वन चलने वाला है बीस अगस्त से पाँच सितंबर तक। बेसिकली इसमें एक सौ अट्ठाईस टीम्स को ग्रुप में डिवाइड किया जाएगा, जिसके बाद हर एक टीम के बारह मैचेस होंगे। इन सारे मैच खत्म होने के बाद गाइस बनेगी ओवरऑल स्टैंडिंग एंड जो टॉप चौंसठ टीम्स होंगी वो आगे राउंड टू के लिए क्वालिफाई करेंगे, जो कि चलने वाला है सेवन सितंबर से टेन सितंबर तक। एंड इसमें गाइस जो चौंसठ टीम्स को ग्रुप में डिवाइड किया जाएगा उसमें हर एक टीम खेलेगी सिक्स मैचेस। Then इसके बाद अगेन ओवरऑल स्टैंडिंग बनेगी एंड अड़तालीस टीम्स जाएंगी राउंड थ्री में, जो कि अगेन हमको चार दिन देखने को मिलेगा सितंबर ग्यारह से सितंबर चौदह तक। एंड राउंड थ्री में गाइस हर एक टीम के होने वाले हैं टोटल एट मैचेस। एंड इसके बाद गाइस यहाँ से चौबीस टीम्स बाहर हो जाएंगे एंड केवल बाकी बची हुई चौबीस टीम्स ही सेमीफाइनल्स के लिए क्वालिफाई करेंगे।
जो कि फिर से अगेन हमको चार दिन देखने को मिलेगा, सितंबर पंद्रह से सितंबर अठारह तक। एंड यहाँ पर हर एक टीम खेलेगी सोलह मैचेस, बेसिकली हर एक दिन हर टीम के चार मैचेस होंगे। एंड फाइनली गाइस यहाँ से जो टॉप सोलह टीम्स होगी वो हमको ग्रैंड फाइनल्स में देखने को मिलेंगी, जो कि चलेगा सितंबर सत्ताईस, अट्ठाईस एंड उनतीस को। एंड ये टीम्स कॉम्पीट करेंगी टू करोड़ प्राइस पूल के लिए एंड बनने के लिए इंडिया की बेस्ट टीम। तो या गाइस अब let's see हमको बी एम पी एस में क्या फन देखने को मिलेगा। वैसे आपको क्या लगता है कि कौन विनर बनेगा, मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं Team Soul के बारे में। तो क्या Team Soul के रिलेटेड हमको कुछ वीडियोस देखने को मिल सकती है, बेसिकली उनके सेलिब्रेशन की वीडियोस। वेल ये चीज के बारे में Team Soul मायावी बात की जब नकुल लाइव स्ट्रीम कर रहे थे। अब देखिए।
सीन तो ऑल गुड है गाइस। बाकी आप लोग पूछ रहे हो कि बूट कैंप कब जा रहे हैं, तो एक छोटा सा सरप्राइज है। मैं आपको कुछ बहुत अच्छे सीन्स, बहुत अच्छे शॉट्स और एक अच्छी लेवल की सेलिब्रेशन बहुत जल्दी देखने को मिल सकती है, most probably next week, so wait for it.
And guys team soul के बारे में बात कर रहे हैं तो जस्ट अभी वो बने हैं बीजीएमएस के चैंपियंस। तो उसके बाद हमको Team Soul का एक व्लॉग देखने को मिला था, बेसिकली जहां पर वो बीजीएमएस की ट्रॉफी को लेकर गोल्डन टेम्पल गए थे। तो काफी लोग गाइस इसके बारे में बात कर रहे हैं कि काफी बढ़िया है भाई, वो ट्रॉफी को लेकर वहां पर गए। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं मोगो ई स्पोर्ट्स के बारे में। तो गाइस अगर तो आपको याद है बीजीएमएस के टाइम पर मैंने आपको बताया था जहां पर कुछ न्यूज निकल कर आ रही थी कि क्या बीजीएमएस के बाद मोगो ई स्पोर्ट के प्लेयर शोगन टीम में कंटिन्यू नहीं करेंगे। एंड ये सेम चीज के बारे में हमको डेस्ट्रो की तरफ से एक स्टोरी भी देखने को मिली थी जहां पर वो ये लिखे थे the last dance. तो मोगो स्पोर्ट की तरफ से गाइस आज हमको एक Announcement वीडियो देखने को मिली, बेसिकली जहां पर वो शोगन की फेयरवेल किए। एंड साथ में गाइस अभी करंटली काफी लोग ये वीडियो को अप्रिशिएट भी कर रहे हैं क्योंकि काफी प्यार से वीडियो बनाई गई है। तो शोगन तो गाइस अब मोगो स्पोर्ट का पार्ट नहीं रहे, तो फिर कौन ज्वाइन करने वाला है। तो डेस्ट्रो का हमको एक इंटरव्यू देखने को मिला जहां पर वो ये रिवील कर दिए कि मोगो स्पोर्ट में वो हमको एस पावर देखने को मिलेंगे। एंड फर्दर इसके बारे में गाइस बात करते हुए वो ये कहे कि जो टाइम पर एस पावर टीम गॉडलाइक या फिर Team Soul का पार्ट थे तो वो टाइम से ही हमारी एस पावर के साथ में काफी बढ़िया बॉन्डिंग है। तो लुक्स लाइक ये काफी पहले से सेट था भाई कि हमको एस पावर मोगो ई स्पोर्ट्स में देखने को मिलेंगे। एंड गाइस डेस्ट्रो बात कर रहे हैं तो वो बात की प्राइस पूल एंड सैलरी के बारे में, क्योंकि कुछ प्लेयर्स के बारे में गाइस हमको ये सुनने को मिला था कि उनको और की तरफ से अभी तक भी प्राइस पूल एंड सैलरीज नहीं मिली है। तो ये चीज के बारे में बात करते हुए डेस्ट्रो ये कहे।
है कुछ प्राइस पूल अभी तक नहीं आया है, कुछ ड्यूज के एंड से ही नहीं आया है अभी तक, तो ये बहुत गलत है। और कुछ ऐसे भी हैं कि अनाउंस ही नहीं करते हैं प्राइस पूल अपना, तो वो आना तो दूर की ही बात है। वो पीपी अभी तक आया ही नहीं है काफ़ी सारा तो।
और गाइस नेक्स्ट एक काफी बड़ी अपडेट है जो कि निकल कर आती है हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की तरफ से। तो इंडिपेंडेंस डे के पावन मौके पर हमारे प्राइम मिनिस्टर बात किए गेमिंग के बारे में। बेसिकली सेड कि भाई हम इंडियंस में काफी टैलेंट है, केवल हमको गेम खेलने पर ही नहीं फोकस करना चाहिए, बल्कि ये चीज पर भी फोकस करें कि हम लोग गेम कैसे बनाएं। तो एग्जैक्टली वो क्या कहे आप देखिए।
मैं देख रहा हूं गेमिंग की दुनिया का बहुत बड़ा मार्केट खड़ा हुआ है, लेकिन आज भी गेमिंग की दुनिया पर प्रभाव, खास करके उन खेलों को बनाने वाले लोग, प्रोडक्ट करने वाले लोग, विदेशी कमाई होती है। भारत के पास बहुत बड़ी विरासत है। हम गेमिंग की दुनिया में बहुत नई टैलेंट को लेकर के आ सकते हैं। विश्व के हर बच्चे को हमारे देश के बनी हुई गेमिंग की ओर आकर्षित कर सकते हैं। मैं चाहता हूं कि भारत के बच्चे, भारत के नौजवान, भारत के I T professionals, way gaming की दुनिया को लीड करें। खेलने में नहीं, गेमिंग की दुनिया में हमारे प्रोडक्ट पूरे विश्व में पहुंचने चाहिए और पूरी दुनिया में हमारे एनिमेटर्स काम कर सकते हैं।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है ओवीएस की तरफ से। फाइनली वो बात की Controversy के बारे में। तो प्रीवियस एक वीडियो में गाइस मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन किया था कि बीजीएमएस के टाइम पर हमको ओवीएस वैसे तो टीम फॉरएवर का पार्ट देखने को मिले थे, बट वो कार्निवल गेमिंग की कोचिंग भी कर रहे थे। तो एक टाइम पर टूर्नामेंट में कुछ ऐसा हुआ था जहाँ पर नीचे की चार टीम्स बाहर होनी थी एंड उनमें से दो टीम थी team forever and team one blade, जिसके बाद टीम वन ब्लेड के प्लेयर सरकार आकर ये स्टेटमेंट दिए थे कि ओवीएस ने कार्निवल गेमिंग को ये बोला है कि टीम वन ब्लेड को जाकर टारगेट करो ताकि टी एफ क्वालिफाई हो जाए। तो फाइनली गाइस आज वो चीज के बारे में ओवीएस भी अपनी साइड ऑफ the story को एक्सप्लेन किए, आप देखिए।
तो भाई बहुत बज रहा था भाई, हमारा शॉर्ट हो गया, बातचीत हो गई थी अपनी उधर ही लाइन पे, तो सब शॉर्ट है भाई। देखो भाई जो सरकार वाला सीन है वो अपना शॉर्ट हो गया, मेरी बातचीत हो गई है, बट मैं आप लोगों के लिए ये चीज़ शॉर्ट कर देता हूँ कि भाई कि मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था। मैं आपको बताता हूँ, तुम मेरे को इतने छः साल से जितने टाइम से भी जितने लोग जानते हैं सबको पता है कि मैं ऐसा कभी कुछ करूँगा नहीं। आठ टीम है नीचे, अगर मुझे मेरी टीम को क्वालिफाई कराना होगा तो मेरे को आठों टीम के ड्रॉप पे भेजना पड़ेगा। कौन सी होने वाली है जरूरी थोड़ी, लिखा हुआ थोड़ी है कि वो उसको हटाऊंगा तो ही मैं आऊंगा, ऐसा तो नहीं है। आठ टीम में से कोई भी होगी, किसी को भी हटाना पड़ सकता है, तो वो कैसे करूँ मैं, वो मेरे को पता थोड़ी है। तो मैंने अपनी टीम को, मैंने कुछ नहीं बोला किसी को भी कि भाई ये करो वो करो। उन लोग का, जैसे मेरी एक्टर से बात हुई तो एक्टर ने बोला कि भाई हमारे पिकाड़ो में गन फाइट होती है, हम लोग को उनको करना पड़ेगा बाहर या उनको ड्रॉप पे कूदना पड़ेगा, वो उनका डिसीजन था, मेरा नहीं।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है S A twelve sid की तरफ से। तो कल की वीडियो में गाइस हमने देखा था जहां पर बीजीएमएस कास्टर्स के बारे में थग भाई एंड ओशन शर्मा बात किए थे। तो ये सेम चीज के बारे में आज कुछ लोग सिड को भी लिख रहे थे, वो भी इस पर रिप्लाई किए, आप देखिए।
कास्टिंग पे मेरे मेरा ध्यान ही नहीं था, मेरा ध्यान अपने लॉन्डो पे था, तो मेरा ध्यान उस पर गया नहीं। बट हाँ, मैंने फिर बाद में जब क्लिप्स देखे तो ठीक है, मतलब मेरे को मतलब ठीक है, मेरे को थोड़ा बुरा लगा, but it's it's not a big deal honestly. We won a trophy यार, तो मतलब I think we should be focusing on the positives rather than focusing on negatives. English casters were so better, I was Necro only. हाँ, मतलब मैंने इंग्लिश भी देखा, मैंने कंपेयर किया, obviously there was a big difference वहाँ पे, बट अगेन मैं उस पर नहीं, मैं, मैं ध्यान नहीं दे रहा। I mean, I, I choose to focus on the positive rather than the negative. Our team won a premier event yesterday, fifty-five lakh rupees in prize money. Nobody thought they would win. Uh, जैसे लीग स्टेजेस और प्लेयर्स वो लोग खेल रहे थे, uh, किसी को लगा नहीं था वो लोग जीतेंगे। रोस्टर चेंज हुआ था थोड़े टाइम पहले। um, उस पूरे जर्नी से जाके इवेंट जीतना, तो I would rather मैं उस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करने का ट्राई करूँ।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं team eight bit and Juicy के बारे में। तो पास में गाइस हमको कुछ ऐसी न्यूज सुनने को मिली थी कि जूसी टीम एट बिट में कंटिन्यू नहीं करेंगे। वेल वो चीज को रॉन्ग प्रूव करते हुए जूसी की तरफ से आज हमको एक स्टोरी देखने को मिली। बेसिकली जो है बी एम पी एस का इन्विटेशन आप देख सकते हो वो टीम एट बिट के साथ में खेलने वाले हैं। एंड गाइस इनवाइट के बारे में बात कर रहे हैं तो लोल्स को भी बी एम पी एस का इन्वाइट मिला है, वो भी ये स्टोरी डाले। एंड गाइस टीम्स के बारे में बात कर रहे हैं तो I N S E sport भी अपने रोस्टर को रिवील किए फॉर बी एम पी एस, जिसमें होने वाले हैं Raunak, Ghosty, K forty seven and these players. और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है मवी की तरफ से, वो बात की क्या लाइव स्ट्रीम के लिए वो एक न्यू टीम बनाएंगे। तो जो टाइम पर गाइस आज मवी लाइव स्ट्रीम कर रहे थे, फाइट के टाइम पर बेसिकली उनके टीममेट्स थोड़ा अलग खेल रहे थे, जिस पर मवी भी ये कहे थे कि वो लोग टीम गेम नहीं खेले। फिर इस पर रिएक्ट करते हुए मवी ये कहे।
सिंगल रीजन चाहिए, मैं अपनी अच्छी स्क्वाड रेडी करूंगा। मेरे को नहीं खेलना है जो अलग खेलती हैं उनके साथ, मेरे को नहीं खेलना है। मैं एक अच्छी नॉर्मल स्क्वाड खेलने के लिए रेडी करूंगा। जब मुझे मस्ती करनी होगी तब मैं इन लोगों के साथ खेलूंगा, जब मेरे को मार के खेलना होगा तब मैं अपनी उस स्क्वाड के साथ खेलूंगा जो मेरी सुन के खेले, उसकी मर्जी थी। यस, जो हाँ जो मर्जी से खेलता है वो मेरे को नहीं खेलना। मेरे को मैं हर डे में अलग मूड से एक अलग तरीके से खेलने आता हूँ, जो मेरे को नहीं खेला जाता मेरे।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं team soul versus global e sports के ड्रॉप क्लैश के बारे में। अब ये चीज तो गाइस ऑलरेडी मैंने आपको बताई है, सैनो के मैप पर हमको global e sport and team soul की अर्ली फाइट देखने को मिलती है। तो आज जब सोल को लाइव कर रहे थे वहां पर कोई एक जन इसके रिलेटेड उनसे पूछे, जिस पर वो ये कहे।
क्रेजी सोल भाई बोल रहे हैं कि सैनो का कुछ करो, क्या करोगे?
ठीक है ना गाइज, हम लोग तो सैनो को मतलब ऐसे ही खेलते हैं मार मार के ही, तो आर पार चलती है उसमें, आप सैनो को मत गिना करो, छोड़ दो उसको, वो बोनस पॉइंट्स हैं, ऐसे ऐसे देखा करो उसको।
तो बस गाइस फिलहाल के वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आई तो गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। एंड मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।